प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे प्रतिन्यूक्लियान बंधन ऊर्जा का द्रव्यमान संख्या के साथ जो परिवर्तन होता है वो क्या होता है। अब इसकी शुरुआत हम यहाँ से करते हैं डियर। जैसे कि अगर हम कहें कि हमने ऑक्सीजन ले लिया या हाइड्रोजन ले लिया, तो ऑक्सीजन एक प्रकार का क्या है, परमाणु है। हाइड्रोजन भी एक प्रकार का हम परमाणु कह सकते हैं। लेकिन अगर हम कहते हैं हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, लिथियम है, कार्बन है, तो ये अलग-अलग यानी कि विभिन्न प्रकार के परमाणु हो गए। तो अगर इन विभिन्न प्रकार के परमाणुओं के स्थायित्व की हमें गणना करनी हो या स्थायित्व की जानकारी प्राप्त करनी हो, तो हम क्या करते हैं, इनकी बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियन और द्रव्यमान संख्या के बीच एक ग्राफ प्लाट करते हैं, यानी कि एक ग्राफ खींचते हैं। बस इसी ग्राफ को हम लोग क्या कहते हैं, बंधन ऊर्जा वक्र कहते हैं। क्या डियर कहते हैं इसे? बंधन ऊर्जा वक्र कहते हैं। और एक बात और हमें ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि जिस परमाणु की बंधन ऊर्जा जितनी ज्यादा होती है, जिस परमाणु की हमने कहा बंधन ऊर्जा जितनी ज्यादा होती है, वह परमाणु उतना ही अधिक स्थायी होता है। अब आइए हम लोग देखते हैं, हमने यहाँ पर यही लिख रखा है। तो सबसे पहले जो हमने कहा कि जैसे लिथियम, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये विभिन्न प्रकार के परमाणु हैं और इन परमाणुओं के अगर हमें स्थायित्व यानी कि इनके नाभिकों के स्थायित्व का अगर हमें जानकारी प्राप्त करनी हो या अध्ययन करना हो, तो इनकी बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियन तथा द्रव्यमान संख्या के बीच हमने कहा एक हम ग्राफ खींचते हैं और बस इसी ग्राफ को हम क्या कहते हैं, बंधन ऊर्जा वक्र कहते हैं। अभी हमने ये बात की थी। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो हमने ग्राफ दिखाया है ये किस किस के बीच हमने कहा, ये ग्राफ हम लोग खींचते हैं बच्चा, ये एक तो प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा और दूसरा उसकी द्रव्यमान संख्या के बीच हम लोग ग्राफ प्लाट करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ग्राफ, प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा और दूसरा द्रव्यमान संख्या के मध्य जो है वो ग्राफ प्लाट है। अगली बात हमने क्या बता रखी है, अगली बात हमने ये बता रखी है कि जिस नाभिक की हमने कहा था अभी कि जिस नाभिक की या कहो किसी नाभिक की प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा जितनी ज़्यादा होती है या कहो जितनी अधिक होती है, वह नाभिक उतना ही ज़्यादा स्टेबल होता है, यानी कि उतना ही अधिक स्थायी होता है। तो ध्यान रखना, द्रव्यमान संख्या जितनी ज़्यादा होगी उतना ही वह नहीं, प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा जितनी ज़्यादा होगी वह नाभिक उतना ही क्या होगा, अधिक स्थायी होगा।
अब आप चित्र में या कहो ग्राफ जो हमने प्लाट किया है यहाँ पर देख सकते हो कि द्रव्यमान संख्या लगभग यहाँ 40 है, 40 के बाद में 50, 50 से लेकर के 80 के बीच अगर आप ग्राफ देखो तो ये एक सपाट लाइन है। क्या है? सपाट लाइन, या कहो एक सपाट शिखर प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? सपाट शिखर प्राप्त होता है। तो यहाँ पर जितने परमाणु होंगे, यहाँ पर डियर जितने परमाणु होंगे कहाँ, 50 से लेकर के 80 के मध्य, उनकी जो ऊर्जा होगी वह लगभग कितनी होगी? यहाँ पर देखो ऊर्जा हमने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिखाई है, तो ध्यान से देखो ये कितने पर आता है, 50 से 80 के बीच में जो ग्राफ है लगभग हमें लग रहा 8.5 के बीच में गिरेगा, यानी कि 8.5 M E V million electron volt के अप्रॉक्स होगी। तो यहाँ पर जितने 50 से 80 के बीच में है उन सबकी हम कहेंगे कि स्थायित्व, उन सभी नाभिकों का जो स्थायित्व होगा वो सबसे ज़्यादा होगा। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि वे नाभिक जिनकी द्रव्यमान संख्याएँ 50 व 80 के बीच हैं वो सबसे ज़्यादा यानी कि अधिक स्थायी होंगे। कैसे? हमने कहा अगर हम ग्राफ में 50 से 80 के बीच में देखें तो हमें एक सपाट लाइन या कहो सपाट शिखर प्राप्त होता है, और इस सपाट शिखर पर जितने भी जितने भी हम कहेंगे परमाणु होंगे वो उनके नाभिक सबसे ज़्यादा स्थायी होंगे। उनके नाभिक क्या होंगे बच्चा? सबसे ज़्यादा स्थायी होंगे। उसके बाद में नंबर दो में देखो हमने क्या लिख रखा है कि 80 से ऊंची द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों के लिए प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा धीरे-धीरे घटती जाती है। 80 से ऊंची द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों के लिए। अब 80 से जो ऊपर है तो 80 से ऊपर कौन आएगा? 90, 100, 120, 140। तो देख रहे हो धीरे धीरे हमारी लाइन क्या हो रही है, गिर रही है। तो यहाँ पर जितने भी परमाणु होंगे उन सभी के नाभिकों का स्थायित्व तो क्या होगा भाई? सबसे ज्यादा कहाँ? ये सपाट लाइन 50 से 80 के बीच हम, उसके बाद में हमारे ग्राफ की लाइन क्या हो रही है, गिर रही है। तो जब लाइन गिर रही है तो यहाँ पर जितने भी नाभिक होंगे उनका स्थायित्व तो क्या होगा, कम होगा, यानी कि घटने लगेगा। तो वही लिखा है कि 80 से ऊंचे, तो 80 से ऊंचे हमने कहा 90, 100, 120, 80 से ऊंचे द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों के लिए प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा धीरे धीरे हमने क्या लिखा, घटती जाती है। अतः नाभिकों की जो स्टेबिलिटी है यानी कि स्थायित्व तो है वो भी क्या होगा, घट जाएगा। यही कारण है कि तिरासी बी आई दो सौ नौ, तिरासी बी आई दो सौ नौ के आगे जितने भारी नाभिक हैं सबके सब रेडियो एक्टिव कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि इनका स्थायित्व जो है वो घटता जाता है। फिर अगले पॉइंट में देखो हमने क्या दिखाया है कि 50 से नीचे द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों, 50 से नीचे तो 40 के बाद में 50 आया, 50 के बाद बढ़ोगे तो इधर आओगे 40, 50 के बाद 40, 30, 20, 10, ऐसे फिर 0। तो 50 से नीचे द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों के लिए सभी प्रतिन्यूक्लियान बंधन ऊर्जाएँ घटने लगती हैं। भाई आप इधर 50 से जैसे इधर आओगे तो देख रहे हो बंधन ऊर्जाएँ लगातार क्या हो रही भाई, सबसे ज्यादा ये था, फिर इधर आओ तो क्या हो रही हैं, घटती हुई दिखाई गई हैं ग्राफ में। तो 50 से नीचे वाली द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों के लिए प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा धीरे धीरे घटने लगती है तथा 20 से नीचे क्या होता है, एकदम से घट जाती है। जैसे 20 के बाद देखो यहां तो धीरे धीरे घटी, लेकिन जैसे 20 के आगे बढ़ोगे इधर कहाँ जीरो की तरफ, तो देखो एकदम से घट गई, तो बहुत तेजी से घट जाती है। इसका मतलब है कि 20 से नीचे द्रव्यमान संख्या वाले नाभिक अपेक्षाकृत कम स्थायी हैं, यानी कि 20 के बाद वाले बहुत कम स्थायी होते हैं। फिर उसके बाद में हमने देखो दिखा रखा है कि A बराबर 50 से नीचे अगर द्रव्यमान संख्या 50, ये यहां था 50, अब 50 से नीचे वक्र सतत रूप से नहीं गिरता, यानी कि लगातार नहीं गिरता। एट ओ सिक्सटीन यहां पर देखिए ये रखा eight O sixteen, six C बारह, सिक्स सी बारह तथा टू एच ई फोर, ये रहा आपका two H E four helium. नाभिकों पर गौण शिखर प्राप्त होते हैं। इन नाभिकों पर हमें क्या मिलता है, गौण शिखर प्राप्त होते हैं। अब गौण शिखर प्राप्त हुए तो इससे हमें क्या मिलता है, इससे यह पता चलता है या कहो निष्कर्ष निकलता है, स्पष्ट होता है कि सम सम नाभिकों के समीप, यानी कि ऐसे नाभिक जो सम सम नाभिक, उनके समीप की द्रव्यमान संख्याओं वाले अन्य नाभिकों से अधिक स्थायी हैं, यानी कि पास पास या कहो समीप समीप की द्रव्यमान संख्याओं वाले अन्य नाभिकों से ये क्या होते हैं, ज़्यादा स्थायी होते हैं। फिर नंबर पाँच, यदि हम दो या दो से ज़्यादा जो हमारा ग्राफ है या चित्र है, इसमें हम मोटे-मोटे तौर पर समझ सकते हैं कि अगर हम दो या दो से अधिक हल्के नाभिक जैसे वन एच टू ले लो, यानी कि भारी हाइड्रोजन को किसी विधि द्वारा अपेक्षाकृत क्या करें, भारी नाभिक जैसे टू एच ई फोर में संयुक्त कर दें, तो संयुक्त करने पर होगा क्या, इनकी प्रतिन्यूक्लियान बंधन ऊर्जा बढ़ जाती है और बंधन ऊर्जा बढ़ने से इस प्रक्रिया में अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती है, या कहो अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होगी। इस प्रक्रिया को या इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं? नाभिकीय संलयन कहते हैं। क्या डियर कहते हैं? इस घटना को हम लोग नाभिकीय संलयन कहते हैं। तो एक बार हम लोग पुनः देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं कि विभिन्न परमाणुओं के नाभिकों के स्थायित्व का अध्ययन करने के लिए उनकी प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा और द्रव्यमान संख्या के बीच जो हम ग्राफ खींचते हैं, इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे ही हम लोग कहते हैं बंधन ऊर्जा वक्र कहते हैं। एक बात और, किस जिस नाभिक की बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियन जितनी ज़्यादा होगी वह उतना ही ज़्यादा अधिक स्थायी होगा। अगर हम यहाँ से 50 से 80 के मध्य देखें तो हमें एक सपाट लाइन या कहो सपाट शिखर मिलता है। यहाँ पर जितने परमाणु होंगे वो सबसे ज़्यादा स्थायी होंगे। अतः 50 और 80 के बीच सबसे अधिक, 50 और 80 के बीच जितने भी नाभिक हैं वो सब क्या होंगे? अधिक स्थायी होंगे। उसके बाद में 80 से उच्च द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों की प्रतिन्यूक्लियन ऊर्जा, क्योंकि आप देख रहे हो प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा घट रही, क्योंकि ग्राफ हमारा नीचे क्या हो रहा, डाउन हो रहा है। तो यही कारण है कि तिरासी बी आई दो सौ नौ के आगे जितने भी हैं आपके परमाणु, वो सब क्या होते हैं, या कहो जितने भारी नाभिक हैं वो सब रेडियो एक्टिव कहलाते हैं। फिर 50 से नीचे द्रव्यमान संख्या वाले नाभिकों के लिए प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा धीरे-धीरे घटती है। अब 20 के बाद क्या होता है, फिर एकदम से घट जाती है। क्या होती है? एकदम से। तो इससे निष्कर्ष क्या निकलता है कि 20 के बाद वाले बहुत कम स्थायी हैं। फिर उसके बाद में ए बराबर 50 से नीचे वक्र आप देख रहे हैं कंटिन्यू नहीं गिरता है, बल्कि एट ओ सिक्सटीन और सिक्स ई ट्वेल्व और टू एच ई फोर के नाभिकों पर क्या हमें गौड़ शिखर प्राप्त होते हैं। इससे यह हमें ज्ञात होता है कि सम सम नाभिकों के समीप द्रव्यमान संख्या वाले अन्य नाभिकों से ज़्यादा स्थायी होते हैं। फिर अगर हम कोई दो हल्के नाभिक जैसे कि भारी हाइड्रोजन को किसी विधि द्वारा अपेक्षाकृत क्या करें, अपेक्षाकृत भारी नाभिक जैसे हीलियम टू एच ई फोर से संयुक्त करा दें, तो इनकी प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा क्या होती है, अधिक हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, या कहो बढ़ जाती है। और इस प्रक्रिया में भी अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होगी। इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, या इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं, नाभिकीय संलयन कहते हैं। तो ये बच्चों था हमारा प्रतिन्यूक्लियन बंधन ऊर्जा तथा द्रव्यमान संख्या के साथ परिवर्तन के बीच खींचा गया क्या बंधन ऊर्जा वक्र या कहो बंधन ऊर्जा ग्राफ। तो बच्चों हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।